Hi guys, good morning all of you. आज हम इस वीडियो में alternator पर टॉप ट्वेंटी एमसीक्यूज लेकर के आए हैं और ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जो परीक्षा में बार बार पूछे जाते हैं। ऐसे प्रश्न हैं ये। इन प्रश्नों को हमने प्रीवियस ईयर जो पेपर हैं आपके उनसे इनको सेलेक्ट किया है और ये मान के चलिए आपकी आने वाली परीक्षा में जो uppcl tg2 की परीक्षा है उसमें बहुत ही संभावना है इससे प्रश्न आने की, इसलिए आप इन प्रश्नों को सभी को रट लीजिए। और इससे पहले हमने अपने चैनल पर एक प्लेलिस्ट बना रखा है tg2 papers के नाम से। इसमें हमने अन्य डिवाइसेज जो हैं आपकी उस पर काफ़ी प्रश्नों को हल किया है। जैसे आप देख सकते हैं ये सभी जो डिवाइसेज हैं आपकी, जैसे सिंगल फेज इंडक्शन मोटर है, थ्री फेज इंडक्शन मोटर है, ट्रांसफार्मर, और इसके अलावा आपका डीसी मोटर है, डीसी जनरेटर है। इन पे हमने एमसीक्यूज को हल किया है और ये ऐसे एमसीक्यूज हैं जो परीक्षाओं में पूछे गए हैं। और जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है आपके uppcl के, वो भी हमने यहाँ पर सॉल्व किए हैं। तो आप अपने यहाँ से इन प्रश्नों को अच्छे से तैयार कर सकते हैं जो कि एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। और इसके अलावा यदि आप वीडियो देख करके अपनी तैयारी अच्छी नहीं कर पाते हैं तो आप वीडियो की डिस्क्रिप्शन में pdf का लिंक दिया है, तो आप pdf download करके उसे प्रिंट आउट लेकर के अपनी अच्छे से पढ़ाई कर सकते हैं, या फिर आप अपने मोबाइल में ही उसे pdf के द्वारा पढ़ाई कर सकते हैं, अपनी तैयारी मजबूत कर सकते हैं। और इसके अलावा हम अपनी कम्युनिटी टैब में एक प्रश्न डेली डालते हैं जहां से आप अपनी तैयारी को चेक कर सकते हैं कि आप कितनी तैयारी में हैं, और यहाँ जा कर के आप प्रश्नों को देख करके अपनी वोटिंग कर सकते हैं कि कौन सा प्रश्न सही है, और उसका आंसर आपको कमेंट में आ, हमने पिन कर दिया है, जहाँ से आप उसका सही आंसर क्या है उसे देख करके अपने आंसर को मिला सकते हैं। तो चलते हैं वीडियो शुरू करते हैं। और यदि आप चाहते हैं इस तरह के वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा सकते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे ये आपका आज का वीडियो alternator पर है। इसमें महत्वपूर्ण प्रश्नों को लेकर के आए हैं और अपने मित्रों को अधिक से अधिक शेयर कर दी जिससे कि इस pdf का उनको भी लाभ मिल सके। और ये pdf का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है जहां से इसे आप download कर सकते हैं। तो आज का पहला प्रश्न आपके सामने, साइलेंट पोल रोटर का प्रयोग कहाँ किया जाता है? पहला ऑप्शन दिया गया है अधिक ध्रुवों के साथ निम्न स्पीड जनरेटर में, या फिर अधिक ध्रुवों के साथ उच्च स्पीड जनरेटर में, या कम ध्रुवों के साथ निम्न स्पीड जनरेटर में, या कम ध्रुवों के साथ उच्च स्पीड जनरेटर में। तो आपका यहाँ सही आंसर है अधिक ध्रुवों के साथ निम्न स्पीड के लिए आप यूज करते हैं साइलेंट ध्रुव रोटर का। और इसका प्रयोग वहाँ प्रयोग किया जाता है, जैसे यहाँ आपको एक बता देते हैं, साइलेंट पोल जो रोटर होता है इसके एक कंडीशन रहती है कि लो स्पीड और लो स्पीड के अलावा दूसरा रहता है आपका डाया हाई, क्योंकि आपने ये देखा होगा एक तरह से जहाँ स्पीड कम होगी तो उसका डाय डायमीटर ज़्यादा रहता है, तो वहाँ इसका प्रयोग किया जाएगा जहाँ पर व्यास अधिक हो और लंबाई कम हो और ध्रुव की संख्या अधिक हो और स्पीड कम हो, यानी कि ये इसके वो हैं। ऐसी जगह पे ध्रुव जो आपका साइलेंट ध्रुव रोटर होता है वो उसका प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न आपके सामने, alternator में चुंबकीय क्षेत्र निम्नलिखित में उत्पन्न होता है। जो alternator होता है उसमें चुंबकीय क्षेत्र कहाँ उत्पन्न होता है? स्टेटर में होता है, रोटर में होता है या आपका आर्मेचर में होता है। तो यहाँ आपका ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी, रोटर में। आपका चुंबकीय क्षेत्र कहाँ उत्पन्न होगा? रोटर में उत्पन्न होगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपके सामने, दो वाष्प चालित प्रत्यावर्तक समांतर क्रम में काम कर रहे हैं और भार का वहन किसका समायोजन करने से परिवर्तित हो सकता है? लोड को एक तरह से समायोजन करना है तो कैसे होगा? अर्थात लोड अधिक के लिए हमें क्या करना पड़ेगा जो जिससे कि ये alternator लोड अधिक ले सकें। तो पहला ऑप्शन दिया गया है प्रत्यावर्तकों का क्षेत्रफल बढ़ाना है या घटाना है, प्रत्यावर्तकों का शक्ति गुणांक चेंज करके, या मूल गति उत्पादक में वाष्प की मात्रा चेंज करके, प्रत्यावर्तकों की गति। तो यहाँ ऑप्शन जो आपका सी दिया गया है, यहाँ पर मूल गति उत्पादक में वाष्प की मात्रा अधिक करने से ये लोड का जो है एक तरह से ज़्यादा लोड होगा उसे वहन कर सकते हैं। तो ये इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपके सामने दिया गया है, एक आठ पोल प्रत्यावर्तक 375 आरपीएम पर घूम रहा है, यदि पोलों की संख्या दोगुनी कर दी जाए तो नवीन आवृत्ति क्या होगी? तो देखिए एक फॉर्मूला होता है आपका सिंक्रोनस स्पीड एन बराबर 120 एफ अपॉन पी। इस फॉर्मूले को मॉडिफाई कर ले, हमें एफ की वैल्यू निकालनी हो तो इसमें एन और पी की वैल्यू आप लगा देंगे, तो इसको हम दूसरे रूप में लिख सकते हैं एफ बराबर एन पी अपॉन 120। अब यहाँ इन्होंने ये बोला है कि ये कितने पोल की है, 8 पोल की है। अगर पोलों की संख्या दुगुनी कर दी जाए तो 8 का दोगुना कर देंगे, कितना है 16 पोल। तो यहाँ पोल की संख्या कितनी लगा देंगे हम 16, और एन की वैल्यू कितनी लगा देंगे 375। तो लगाइए 375 गुणा सोलह बट्टे एक सौ बीस, ये एफ की वैल्यू हो जाएगी जब इसे आप हल कर लेंगे।
तो यहाँ अगर आप मान लीजिए इसे काटते हैं आठ से तो ये दो बार कट जाएगा आपका, और आठ से इसे काटेंगे तो पंद्रह बार कट जाएगा। अब पंद्रह का भाग इसमें करेंगे तो पंद्रह दूनी तीस हो जाएगा और बचेंगे सात, और पंद्रह पंजे पिचहत्तर, पच्चीस बार, और पच्चीस का मल्टीप्लाई आप दो में कर देंगे तो आपका आ जाएगा पचास। तो एफ निकाल रहे हैं, एफ फ्रीक्वेंसी हर्ट्ज में नापी जाती है, तो पचास हर्ट्ज आपका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके सामने दिया गया है, दो प्रत्यावर्तक समांतर में जोड़ने के लिए कौन सी शर्त आवश्यक है? तो ऑप्शन ए दिया गया है समान केवीए निर्धारण, ऑप्शन बी विभिन्न आवृत्तियां, सी समान टर्मिनल वोल्टता, ऑप्शन नंबर डी दिया गया है विभिन्न फेज क्रम। तो यहाँ आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी समान टर्मिनल वोल्टता, ये शर्त होनी चाहिए इनके पैरेलल में चलाने के लिए। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही हो जाएगा। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। ठीक पिच पाँच बट्टे छः है, उसकी कुंडली दूरी कितनी होगी? कुंडली दूरी निकालनी है आपको तो one eighty multiply by pitch, pitch कितना है पाँच बट्टे छः, तो छः का इसमें भाग करेंगे छः तिया अठारह और जीरो, इसका मल्टीप्लाई कर देंगे पाँच में तो ये हो जाएगा एक सौ पचास। तो यह ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा एक सौ पचास डिग्री। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपके सामने, प्रत्यावर्तक का वोल्टता नियंत्रण किस पर निर्भर करता है? ऑप्शन ए भार और शक्ति गुणांक दोनों पर, केवल भार पर या केवल शक्ति पर, उत्तेजन धारा पर। तो यहाँ आपका ऑप्शन सही हो जाएगा भार और शक्ति गुणांक दोनों पर निर्भर करता है वोल्टेज नियंत्रण। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपके सामने, एक हाइड्रो alternator के 20 पोल हैं और 3300 आरपीएम पर घूर्णन करता है, इसकी आवृत्ति क्या होगी? तो इसकी आवृत्ति के लिए क्या करेंगे, हमने आपको अभी एक फॉर्मूला आवृत्ति के लिए बताया था, कौन सा बताया था? आवृत्ति F बराबर एन पी बट्टे एक सौ बीस, यही बताया था। इसमें आप इसमें एन की वैल्यू लगाएंगे, एन कितना है, स्पीड तैंतीस सौ गुणा पी, पी आपके बीस पोल हैं बट्टे एक सौ बीस। तो जब इससे से काटेंगे तो आप काटेंगे छः बार कटेगा, छः का इसमें भाग करेंगे छः पाँच तीस, फिर तीस छः पाँच तीस और जीरो, पाँच सौ पचास। इसमें ऑप्शन नंबर देखिए पाँच सौ पचास जहाँ भी दिया होगा वो आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपके सामने, किसी alternator की चाल जब 3600 आरपीएम से कम करके 1800 आरपीएम कर दी जाती है, तब जनरेटर का विद्युत वाहक बल लगभग कितना हो जाएगा? तो आप यहाँ देख रहे होंगे कि जो आपका इसकी स्पीड है एन से एन बाई टू कर दी गई है, यानी कि स्पीड आधी कर दी गई है। तो इसका जो है विद्युत वाहक बल जो है स्पीड पर डिपेंड करता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल करता है स्पीड पर। जो आपका विद्युत वाहक बल होता है वो डिपेंड करेगा किस पे, स्पीड पे। अगर ये आधा हो जाएगा स्पीड तो इसका विद्युत वाहक बल भी आधा हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए आप देख रहे होंगे आधा, ये आपका यहाँ पर सही हो जाता है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, alternator को निम्नलिखित में अंशांकित यानी रेटेड किया जाता है। किसमें रेटेड, इसकी रेटिंग किसमें की जाती है alternator की, ये पूछा है यहाँ पर। ऑप्शन ए दिया है वाट, बी दिया है के वी ए, सी दिया है एच पी, डी में किलोवाट। तो यहाँ आपका ऑप्शन सही हो जाएगा, alternator की जो है रेटिंग के वी ए में की जाती है। तो आपका ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा बी सही। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपके सामने दिया गया, उच्च केवीए वाले alternator को ठंडा करने के काम आता है। A water cooling, B hydrogen cooling, C oil cooling, D air cooling. तो यहाँ आप ऑप्शन देख रहे होंगे जो उच्च केवीए वाले alternator होते हैं उनमें हाइड्रोजन कूलिंग का प्रयोग किया जाता है। बाद बाकी जो आप देख रहे हैं option number A, option number C, option number D, ये ट्रांसफार्मर में प्रयोग की जाती हैं। किसमें? ट्रांसफार्मर में प्रयोग की जाती हैं। ट्रांसफार्मर को कूलिंग के लिए वाटर कूलिंग ट्रांसफार्मर में की जाती है, ऑयल कूलिंग भी ट्रांसफार्मर के लिए होती है, एयर कूलिंग भी ट्रांसफार्मर के लिए होती है। ये तीनों जो कूलिंग की दी गई है वो ट्रांसफार्मर के लिए दी गई हैं। केवल हाइड्रोजन कूलिंग जो है वो उच्च केवीए वाले alternator में प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न आपके सामने, वह मशीन जो स्टीम टरबाइन से चलती है कहलाती है, टर्बो alternator, हाइड्रो alternator, गैसीय alternator, वाष्प alternator. तो यहाँ आप देख रहे होंगे जो स्टीम के द्वारा चलती है वो टर्बो alternator कहलाती है, यानी कि जो स्टीम के द्वारा चलती है टरबाइन, स्टीम टरबाइन, उसे टर्बो alternator कहते हैं। और यहाँ जो शेष दिए गए हैं आपका जो हाइड्रो alternator, ये आपका जल से चलता है, और इसके अलावा जो आपका वाष्प से चलता है उसे वाष्प alternator कहेंगे।
अगला प्रश्न आपके सामने, एक एक्साइटर प्रदान करता है alternator, क्या प्रदान करेगा एक्साइटर? वो डीसी प्रदान करता है। तो यहाँ पहला ही ऑप्शन दिया गया है डीसी सप्लाई प्रदान करता है एक्साइटर। अगला प्रश्न आपके सामने, किसी alternator की ईएमएफ बढ़ानी हो तो फील्ड को रेगुलेट करके फ्लक्स को बढ़ाना पड़ता है हमको, यानी कि हमें फ्लक्स बढ़ाना होता है, कैसे बढ़ाएंगे वो देखना होगा, तभी हम उसकी ईएमएफ बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पहला ही ऑप्शन दिया गया, ये आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने, जब आर्मेचर चालकों की संख्या 84 यानी चौरासी तथा पोलों की संख्या 6 है तो पोल पिच का मान कितना होगा? तो यहाँ देखिए आपका जो चालकों की संख्या है वो ऊपर रखाएंगे और बट्टे पोलों की संख्या, तो चालकों की संख्या चौरासी होगी, पोलों की संख्या छः दी है। अब इसे आप हल कर लेंगे, छः से काटेंगे, छः कम छः, दो बचेंगे चौबीस, छः छः चौबीस, तो छः चौका चौबीस, ठीक है। तो आपका ये आंसर है चौदह, ऑप्शन नंबर यहाँ पर दिया है डी, ये आपका आंसर सही हो जाएगा फोर्टीन। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपके सामने, alternator ब्रश निम्नलिखित पर आरोपित रहता है। ऑप्शन ए स्लिप रिंग पर, ऑप्शन नंबर बी कम्यूटेटर पर, ऑप्शन सी रोटर पर या डायोड डायोड पर। तो यहाँ आपका ऑप्शन नंबर जो दिया गया है ए स्लिप रिंग, इस पर आपका कार्बन ब्रश स्थापित रहता है, यानी कि आरोपित रहता है या इसे कनेक्ट रहता है। अगला प्रश्न आपका, alternator को समांतर में प्रचलित करने से पहला ऑप्शन अतिरिक्त लोड को वहन किया जा सकता है, अथवा कोई alternator ओवरलोड नहीं हो पाता, या लोड घट जाने पर भी, या रनिंग alternator फ्रीक्वेंसी नियत रहती है। तो यहाँ आपका सही ऑप्शन जो हो जाएगा, पहला दिया है अतिरिक्त लोड को वहन किया जा सकता है, तो ये ऑप्शन नंबर आपका ए सही हो जाता है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न आपके लिए, alternator का पावर फैक्टर खाली जगह निर्भर करता है, किस पर निर्भर करता है? रोटर घूर्णन गति पर, alternator की उत्तेजना पर, या प्राइम मूवर के इनपुट पर, या आउटपुट में संयोजित लोड पर। तो जो alternator होता है उसका पावर फैक्टर डिपेंड करता है मुख्यतः आपके आउटपुट में जो लोड कनेक्ट रहता है उस पर। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही हो जाएगा आपका। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है आपके लिए, किसी alternator द्वारा कौन सी धारा पैदा की जाती है? तो जो alternator होता है उसके द्वारा आप सब जानते होंगे कि एसी धारा उत्पन्न की जाती है, पैदा की जाती है। और एक और प्रश्न आपको बहुत महत्वपूर्ण है, इसका alternator के ऊपर पूछा जाता है, रेटिंग किस में की जाती है इसकी, तो केवीए में की जाती है। तो ये था आज का वीडियो, इसमें हमने टॉप ट्वेंटी प्रश्न किए alternator पर, और इनको अच्छे से आप तैयार कर लीजिए क्योंकि परीक्षाओं में इनमें से एक दो प्रश्न आता रहता है।
और इसका pdf आपकी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अगर आप pdf download करना चाहते हैं तो उसे उस लिंक से download कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, Share करें। यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, जिससे कि आने वाली इस तरह की वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.